Hello everyone, welcome to COACHIFY। मैं आपको एक क्विक अपडेट देने जा रहा हूँ। अभी भी recently MAHARASHTRA METRO RAIL CORPORATION ने नई वैकेंसीज रिलीज कर दी है। इसमें टोटल नंबर ऑफ पोस्ट होने वाले 139। अब इस 139 पोस्ट में आपको कौन से कौन से डिफरेंट पोस्ट है, कौन सी कौन सी वैकेंसीज है और कितना आपको उसमें क्या एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है, ये हम लोग सारी चीज़ें ब्रीफ में हम लोग डिस्कस करेंगे, ठीक है। इसका सबसे पहले तो आपको एडवर्टीजमेंट नंबर ध्यान में रख लेना है। यह है महा slash metro slash P H R O N M zero six S twenty twenty और इसकी जो डेट है ये है आठ बारह दो हज़ार बीस। That means ये कल ही हमारा इसका recruitment का नोटिस आया है, ठीक है। सबसे पहले तो हम लोग ध्यान में रखेंगे कि इसके ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन डेट कहाँ से, ये हमारी चौदह बारह दो हज़ार बीस, that means fourteen of December से लेके हम लोग इसको अप्लाई कर पाएंगे। कौन सी वेबसाइट पे? W W W dot Pune metro rail dot O R G, ये इसका ऑफिशियल लिंक है, आपको यही, यही फॉलो करना होगा, ठीक है। और इसकी एप्लीकेशन फ़ीस आपको उसी डेट के बीच में भरना है, बट आपको लास्ट डेट ध्यान में रखना है, वो है आपका twenty first of January twenty twenty one के बीच में। That means जनवरी तक आप ट्वेंटी जनवरी के ट्वेंटी फर्स्ट तक आप इसका लास्ट डेट तक आप उसका एप्लीकेशन फ़ी पे कर सकते हैं या फिर आप ऑनलाइन रजिस्टर कर सकते हैं, ठीक है। ये twenty first zero one twenty twenty ये आपको लास्ट डेट ध्यान में रखना है इससे अप्लाई, इस पोस्ट के लिए या फिर इस recruitment के अप्लाई करते करने के लिए, ठीक है। तो अभी हम लोग बाकी सारे जो इंपॉर्टेंट डिटेल्स है सबसे पहले देख लेते हैं इसमें कौन से कौन से डिफरेंट पोस्ट है, ओके। तो आए आते हैं हम लोग सबसे फर्स्ट पोस्ट पे। यहाँ पे क्या है हमारे पास, स्टेशन कंट्रोलर है। सबसे ज़्यादा वैकेंसी स्टेशन कंट्रोलर के लिए यहाँ पे, ठीक है। Station controller slash train operator slash train controller S one, ठीक है। ये इसका कोड ध्यान में रखिएगा, एस वन जो कोड है इसका, ठीक है। इसका पे स्केल रहने वाला है from thirty three thousand to one lakh. Number of vacancies कितनी है, फिफ्टी सिक्स वैकेंसीज है। इसमें you are unreserved है ट्वेंटी सेवन, एस सी के लिए जीरो फाइव, एस टी के लिए फोर, ओ बी सी के लिए फिफ्टीन, ई डब्ल्यू एस के लिए फाइव, ओके। और इसमें मिनिमम क्वालिफिकेशन क्या मांगा गया, three years engineering diploma in electrical, electronics, mechanical branch from a government recognise board slash university slash institute, ठीक है। That means आपका थ्री इयर्स का इंजीनियरिंग डिप्लोमा होना कंपलसरी है। और सबसे पहले इंपॉर्टेंट ये चीज़ है कि इसका जो एज क्राइटेरिया है ये है बिटवीन एटीन टू ट्वेंटी एट years के बीच में, ठीक है। यही एज के कैटेगरी के लोग इस, इस फॉर्म के लिए, इस recruitment के लिए एलिजिबल है। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ध्यान में रखिएगा, ठीक है। और इसमें हम लोग एक नोट यहाँ पे हमने उन्होंने मेंशन किया, रिक्वायरमेंट क्या है इसके लिए, essential should have a knowledge of Marathi language, reading, writing and speaking. आपको मराठी लैंग्वेज आना कंपलसरी है इसमें, ठीक है। Requirement of knowledge of Marathi language, ठीक है। तो ये एसेंशियल क्वालिफिकेशन, एसेंशियल एलिजिबिलिटी है इसके पोस्ट के लिए, ठीक है। ये सेम आपको बाकी भी पोस्ट के लिए कॉमन ही रहेगी, ठीक है। तो ये तो फर्स्ट पोस्ट होगी हमारी स्टेशन कंट्रोलर की, जिसमें 56 नंबर ऑफ पोस्ट है, ठीक है।
ये ध्यान में रखिएगा। ओके, अभी हम लोग हमारे नेक्स्ट जो पोस्ट है उसके लिए उसको देखते हैं। नेक्स्ट पोस्ट कौन सी है हमारी, ये है हमारी सेक्शन इंजीनियर की, ठीक है। सेक्शन इंजीनियर के लिए टोटल नंबर ऑफ पोस्ट कितना है, 4, अनरिजर्व के लिए 3 है, ओबीसी के लिए 1 है, ठीक है। और इसका सैलरी स्केल रहेगा फ्रॉम 40,000 टू 1,25,000। इसमें मिनिमम क्वालिफिकेशन कौन सा मांगा गया, 4 इयर्स इंजीनियरिंग डिग्री, इसमें आपको डिग्री मांगी गई है in electrical branch from a government recognise university slash institute. Electrical के लिए पोस्ट है ये, टोटल नंबर ऑफ वैकेंसी है 4। देन हमारे पास सेक्शन इंजीनियर आता है आईटी के लिए, इसका भी सेम सैलरी पैकेज है, नंबर ऑफ पोस्ट है 1, 4 इयर्स का आपको इंजीनियरिंग डिग्री मांगा गया आईटी कंप्यूटर इंजीनियरिंग ब्रांच में, same. Okay, section engineer electronics के लिए नंबर ऑफ वैकेंसीज कितनी है, 5 है, सेम सैलरी स्केल रहेगा और उसके इसमें आपको 4 साल का इंजीनियरिंग डिग्री मांगा गया इलेक्ट्रॉनिक्स, इलेक्ट्रॉनिक्स एंड टेलीकम्युनिकेशंस में भी हम लोग इसमें ये सारी चीज़ें आप अप्लाई कर सकते हो, ठीक है। तो हम लोग इसको स्क्रॉल डाउन, स्क्रॉल डाउन कर लेते हैं एक बार, ठीक है। देन हमारे पास में आता है जो पोस्ट है सेक्शन इंजीनियर मैकेनिकल का, इसमें एक पोस्ट है, ठीक है, और आपकी 4 इयर्स ऑफ इंजीनियरिंग डिग्री मांगी गई है मैकेनिकल ब्रांच में, ठीक है। और इसमें भी आपको should have a knowledge of Marathi language, reading, writing and speaking, that means Marathi language आपको कंपलसरी आनी चाहिए इसके लिए अगर आप अप्लाई करना चाहते हो तो, ठीक है। ये तो हो गया सेक्शन इंजीनियर का। अभी हम लोग देखते हैं कि जूनियर इंजीनियर इलेक्ट्रिकल की टोटल नंबर ऑफ वैकेंसीज कितनी है, देखिए यहाँ पे मेंशनड है, ठीक है। इसका सैलरी स्केल, स्केल कितना है, from 33,000 to 1 lakh. Number of vacancies है इसमें 8, अनरिजर्व ओपन के लिए 4, ओबीसी के लिए 2, एससी के लिए 1 और ईडब्ल्यूएस के लिए 1। इसमें मिनिमम क्वालिफिकेशन है 3 इयर्स इंजीनियरिंग डिप्लोमा मांगा गया है इसमें, ठीक है, जूनियर इंजीनियर इलेक्ट्रिकल के लिए। ओके, देन हम लोग स्क्रॉल डाउन करते हैं। ओके, यहाँ पे सेम जूनियर इंजीनियर इलेक्ट्रॉनिक्स के लिए नंबर ऑफ वैकेंसीज कितनी है, यहाँ पे 3 वैकेंसीज है, ठीक है। यहाँ पे भी मराठी लैंग्वेज का कंपलसरी आपको एसेंशियल एलिजिबिलिटी है इसके लिए, ठीक है। देन जूनियर इंजीनियर मैकेनिकल के लिए भी यहाँ पे मैकेनिकल ब्रांच में आपको डिप्लोमा मांगा गया है, 6 वैकेंसीज है। जूनियर इंजीनियर सिविल के लिए 2 वैकेंसीज है होने के साथ साथ इसमें 3 साल का आपको इंजीनियरिंग डिप्लोमा मांगा गया है। ये हो गई हमारी इंपॉर्टेंट जो बातें थी, अभी हमने डिस्कस किया डिफरेंट पोस्ट वाइज, ठीक है। ये तो अभी तक हमने डिस्कस कर लिया। सबसे पहले मैं आपको एक बात नोट करा देता हूँ, ठीक है। ये काफ़ी सारे स्टूडेंट इसको इग्नोर करते हैं। जो मेडिकल स्टैंडर्ड्स है आपको ए वन होने चाहिए सीरियल नंबर 1 के लिए और ए थ्री होने चाहिए सीरियल नंबर 2 टू 9 के लिए। सेशन कंट्रोल के लिए मेडिकल स्टैंडर्ड ए वन होना चाहिए और देन ए थ्री जो है ये आपके from post number 2 to 9, that means अगर आप लोग यहाँ पे देखते हैं, ठीक है, 2 टू 9 के लिए यहाँ पे ए वन होना चाहिए। ए वन कौन से वैकेंसी के लिए, ये होना चाहिए आपके स्टेशन कंट्रोलर और ट्रेन ऑपरेटर के लिए, ठीक है। और देन जो बाकी है from two to nine this post के लिए, इस पोस्ट के लिए आपको जो मेडिकल स्टैंडर्ड वो ए थ्री होना चाहिए। ये जो ए वन ए थ्री है ये महा मेट्रो की वेबसाइट पे आपको सारे मेडिकल स्टैंडर्ड आपको बताए जाएंगे कि उसके अकॉर्डिंग आपका आई विजन और नाइट ब्लाइंडनेस ये सारी जो चीज़ें आती है मेडिकल स्टैंडर्ड आपका कितना होना चाहिए, कितना फिजिकली फिट होना चाहिए इस पोस्ट को अप्लाई करते हैं। इसको आप इग्नोर मत करिएगा, काफ़ी इंपॉर्टेंट फैक्टर रहता है for the selection in metro services. Okay, ये तो यहाँ तक तो अभी हमने डिस्कस कर लिया। अभी हम लोग देखते हैं कि मिनिमम एजुकेशनल क्वालिफिकेशन, अभी तो ये हमने ऑलरेडी डिस्कस कर दिया। पोस्ट वन के लिए स्टेशन कंट्रोलर के लिए यहाँ पे थ्री ईयर्स से आपको डिप्लोमा मांगा गया है इलेक्ट्रिकल, इलेक्ट्रॉनिक्स, मैकेनिकल में, ठीक है। आप अप्लाई कर सकते हो स्टेशन कंट्रोलर के लिए। अगर आपके पास इलेक्ट्रिकल का भी है, इलेक्ट्रॉनिक्स का भी है, मैकेनिकल का भी है, you can apply for the station controller. Okay, और नॉलेज ऑफ मराठी लैंग्वेज, ये तो मैंने कंपलसरीली आपको बताया कि read, speak and write is compulsory, it is compulsory. This is subject to a verification before selection. Selection के पहले ये आपका वेरीफाई किया जाएगा। फ्रॉम पोस्ट टू टू फाइव के लिए सेक्शन इंजीनियर के लिए आपको चार साल की बैचलर डिग्री मांगी गई है। ओके, दो छः से नौ के लिए जो जूनियर इंजीनियर की पोस्ट है, ठीक है, सेक्शन इंजीनियर के लिए चार साल का डिग्री और इसमें तीन साल का आपको डिप्लोमा मांगा गया है post of serial number six to nine. Okay, तो आई होप आपको ये सारे जो चीज़ें मैंने आपको बताई ये समझ में आएगी, ठीक है। अभी हम लोग देखते हैं जॉब प्रोफाइल। ये जॉब प्रोफाइल मैं आपको पीडीएफ में प्रोवाइड कर देंगे, आप इसको ध्यान से पढ़ सकते हैं। जो मैं आपको ब्रीफ कराना चाहता हूँ वो आप पहले अच्छे से समझ ले, ठीक है। ये आपका जॉब प्रोफाइल भी आपको ध्यान में रखना है। आपका नाइट विजन वगैरह यहाँ पे देखो ऑलरेडी मेंशनड है, सिक्स बाय सिक्स का है, ठीक है। नाइट शिफ्ट्स में भी आपके जॉब रह सकती है, ये सारी चीज़ें आपको यहाँ पे बताई गई है। ये आपको सबसे पहले तो अच्छे से पढ़ लेना है, ठीक है। सिलेक्शन प्रोसेस पे अभी हम लोग आते हैं, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है। For the post of station controller, train operator, train controller, post number one, the selection methodology will comprise four stages process, that is online test, psychometric test, personal interview, interview followed by medical examination in A1 category. ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ठीक है। मैं आपको यहाँ पे फिर से नोट डाउन कर देता। सबसे पहले तो क्या होगा आपका फोर स्टेजेस प्रोसेस रहने वाली है। इसमें तो सबसे पहले ऑनलाइन टेस्ट होंगी, computer based test, then psychometric test होगी, देन उसके बाद में पर्सनल इंटरव्यू होगा, देन आपका मेडिकल एग्जामिनेशन होगा। ये इस प्रोसेस के ये चार स्टेज प्रोसेस आप अगर कंप्लीट कर लेते हो तो you can go for the post of station controller, train operator and station controller. इसके लिए आप इतने सारे स्टेजेस होने वाले। अभी नेक्स्ट आती है for the post of section engineer, junior engineer के लिए। उसमें क्या होगा कि सिलेक्शन मेथोडोलॉजी में हमारे पास तीन स्टेजेस ही रहेंगे। इसमें यहाँ पे चार स्टेजेस थे, इसमें पर्सनल इंटरव्यू भी था, यहाँ पे देखो यहाँ पे मेंशनड है, बट यहाँ पे थ्री है, दैट मीन्स ऑनलाइन टेस्ट होगा, पर्सनल इंटरव्यू और followed by a medical examination in A three category. ये इंपॉर्टेंट है, ठीक है। आई होप आपको ये समझ में आया होगा। अब नेक्स्ट क्या है, selection process will जज different factors, knowledge of skill, comprehension, aptitude, और ये सारी चीज़ें यहाँ पे मेंशन है। अभी तो हम लोग जो एग्जामिनेशन पैटर्न है वो हम लोग उसमें डिस्कस करेंगे। जो आपको मेडिकल एग्जामिनेशन के स्टैंडर्ड्स बताए थे, ए वन जो होना चाहिए स्टेशन कंट्रोलर ट्रेन ऑपरेटर के लिए होना चाहिए, और सेक्शन इंजीनियर जूनियर इंजीनियर के लिए जो मेडिकल मेडिकल स्टैंडर्ड है वो आपके ए थ्री होना चाहिए, ठीक है।
और यहाँ पे एक ये इंपॉर्टेंट फैक्टर क्या है, candidates having under candidates having undergone LASIK surgery are not suitable for all post. जिन्होंने लेजिक सर्जरी कराई है वो पोस्ट इस सारे पोस्ट के लिए एलिजिबल नहीं है। ये इंपॉर्टेंट है फैक्टर, ध्यान, ध्यान में रखिएगा, ठीक है। देन उसके बाद में अगर हम लोग आते हैं तो ऑनलाइन सीबीटी टेस्ट, ठीक है। इसमें सीबीटी टेस्ट में क्या बोला गया है हमारे पास, फ्रॉम पोस्ट टू 19, सारे पोस्ट के लिए हमारे पास एक तीन पार्ट में सबसे पहले तो टेस्ट होगा। ये इंपॉर्टेंट है, ये सबसे पहले इंपॉर्टेंट है, ये सारी चीज़ें, ठीक है। Part 1, part 2 and part 3 में जो आपकी कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट होने वाले उसमें क्या रहने वाले है। पार्ट 1 में क्या रहेगा, आपको मराठी लैंग्वेज का 15 क्वेश्चंस का आपको एक पेपर क्लियर करना होगा, जिसमें मिनिमम 40% आपको यहाँ पे कंपलसरीली लाना ही लाना होगा, ठीक है। उसी के बाद में जाके आपका जो नेक्स्ट यहाँ पे बोला गया, उसी के बाद में आपका पार्ट 1 अगर आपका क्लियर होता है तभी जाके आप सेकंड पार्ट और थर्ड पार्ट के इवेल्युएशन जो रहेगा उसके लिए आप एलिजिबल होगे। अगर आप फर्स्ट पार्ट मराठी लैंग्वेज में मिनिमम 40% अगर आप स्कोर नहीं करते हो तो जाके अगर आपने पार्ट 3 और पार्ट, पार्ट 2 और 3 में एक्सेलेंस, एक्सेलेंटली आपने अगर परफॉर्म भी किया तो आपका क्लियर नहीं होगा। Marathi language is very compulsory for this post, ठीक है। तो I hope ये फर्स्ट पार्ट आपको समझ में आएगा। नेक्स्ट पार्ट, नेक्स्ट पार्ट में क्या रहेगा, it will consist of MCQs, इसमें इंग्लिश मीडियम रहेगा, जनरल अवेयरनेस रहेगा, लॉजिकल एबिलिटी, क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड, और इसमें टोटल 35 क्वेश्चंस रहेंगे, 35 क्वेश्चंस रहेंगे, ठीक है। और each equal carrying mark and, uh, there shall be negative marking for every wrong. That mean इसमें नेगेटिव मार्किंग का काफ़ी इंपॉर्टेंट बड़ा रोल प्ले करता है, माइनस पॉइंट थ्री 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 ये आपका नेगेटिव होगा हर, just like a GATE examination, ठीक है। It will be deducted for every wrong question. अगर आप एक रॉन्ग करते हैं तो पॉइंट थ्री थ्री यहाँ पे डिडक्ट होगा। जनरली हमारे पास 1/4 रहता है, पॉइंट टू फाइव, बट यहाँ पे 1/3 यहाँ पे मार्किंग है, तो इसको आपको ध्यान में रखना होगा, ठीक है। The next important factor is part 3। इसमें हमारे पास ऑब्जेक्टिव टाइप के क्वेश्चंस रहेंगे जिसमें डिसिप्लिन रहेगा। अगर आपका इलेक्ट्रिकल है तो इलेक्ट्रिकल, मैकेनिकल है तो मैकेनिकल से आपको क्वेश्चंस पूछे जाएंगे, ठीक है। ट्रेड क्वेश्चंस आपको, ठीक है। There will be total 100 questions, 100 questions इसमें रह गए, इसमें 35 क्वेश्चंस थे और इसमें हमारे पास 50 क्वेश्चन थे, ठीक है। Candidates who qualify part 2 and 3 and rank high on the merit list within a zone of consideration shall be called for a personal interview. इसमें हमारे पास पर्सनल इंटरव्यू के लिए आपको बुलाया जाएगा, ठीक है। Then psychometric test as case may be at the Pune. Successful candidate for all category post called for a personal interview. जिसके लिए अगर पर्सनल इंटरव्यू है उसके लिए पर्सनल इंटरव्यू किया जाएगा या फिर डायरेक्टली आपका वहाँ पे सिलेक्शन होगा, ठीक है। Syllabus जो है यहाँ पे मेंशन किया है, The syllabus for the respective post will be made available on Maha Metro's website Pune Metro dot Pune Metro Rail dot O R G पे, इस पे आपको ये सा-, इसका Syllabus है आपको मिल जाएगा। और इसका जो डिटेल, अ, जो Syllabus है मैं आपको डिस्कस करा ही दूंगा जैसे इसका ऑफिशियल Syllabus रिलीज होता है, ठीक है। उसकी आप चिंता ना करें, हम लोग उससे रिलेटेड अपडेट लेते ही रहेंगे, ठीक है। कैरेक्टर, श्योरिटी बॉन्ड, ट्रेनिंग और प्रोबेशन पीरियड आपका कितने साल का रहने वाला है ये आपको ध्यान में रखना होगा, ठीक है। श्योरिटी बॉन्ड आपको 2 लैक्स का रहेगा, ठीक है। मिनिमम पीरियड ऑफ 3 इयर्स, आपको 3 इयर्स के लिए 2 लाख रुपीज़ का बॉन्ड आपको पे करना पड़ेगा उसमें, ठीक है।
अगर आप छोड़ के जाते हो तो आपको उतना पे करना पे करना पड़ेगा। ट्रेनिंग एंड प्रोबेशन पीरियड क्या है आपका, पे एंड एमोल्यूमेंट्स आपके क्या होने चाहिए, ये सारी चीज़ें यहाँ पे गिवन है, ठीक है। देन हमारे पास में क्लोजिंग डेट के लिए आपको कितना एज क्राइटेरिया, ये इंपॉर्टेंट है, सिंपली यहाँ पे गिवन है। देखिए मैं आपको सीधे बता देता हूँ। ओके, यहाँ पे हम लोग इसको जूम जूम अप करते हैं थोड़ा। ओके, ये है आपका candidates should have been born not earlier than 21st 01 1993 and should not be later than 21 01 2003 as both the dates are inclusive. ये आपको इंपॉर्टेंट है, इन दोनों के बीच में ही आपका, that means between above above 18 years and below 28 years तक ही जो स्टूडेंट्स है इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। ये एज क्राइटेरिया इंपॉर्टेंट है, ध्यान में रखिएगा before applying for this post, ठीक है। एंड पेमेंट ऑफ एप्लीकेशन के लिए कितना है यहाँ पे, अनरिजर्व ओबीसी ईडब्ल्यूएस के लिए 400 है और बाकी S C S T women candidates के लिए नॉन रिफंडेबल फी है वन फिफ्टी रुपीज़, ठीक है। इसमें सारी चीज़ें इंक्लूडेड है। और यहाँ पे how to apply, ये चौदह तारीख से आपकी चौदह दिसंबर से आपका अप्लाई होना शुरू हो जाएगा और इसी में थे ये सारी चीज़ें हमने अभी तक डिस्कस कर दी। प्रोसीजर ऑफ ऑनलाइन पेमेंट या डेबिट कार्ड क्रेडिट कार्ड, ये तो कॉमनली आपको पता ही है। ये सारी चीज़ें आपको एक बार ध्यान से इसमें से गो थ्रू करना है। इसका जो पीडीएफ है आपका, मैं हमारे चैनल COACHIFY पे जो टेलीग्राम चैनल है हम लोग वहाँ पे आपको प्रोवाइड कर देता हूँ, इसके बाद आप इसको जाके डाउनलोड कर सकते हो। अभी हम लोग जो दूसरी वैकेंसीज है आईटीआई कैंडिडेट्स के लिए वो हम लोग यहाँ पे डिस्कस करते हैं, ठीक है। यहाँ पे सेम डेट्स रहने वाली है, ठीक है। यहाँ पे जो एडवर्टाइजमेंट नंबर है ये आपको ध्यान में रखना होगा, ठीक है। और अभी हम लोग यहाँ पे जो डिफरेंट पोस्ट है टेक्नीशियंस की वो उसके बारे में डिस्कस करते हैं। सबसे फर्स्ट पोस्ट कौन सी है हमारे पास, टेक्नीशियन इलेक्ट्रिकल की। टोटल नंबर ऑफ वैकेंसीज 23। इसके लिए आपको क्या मांगा गया है, इसके लिए ITI course in electrical wireman electrician trade from a government recognise institute, ये आपको मांगा गया है। इसका जो age as on closing date ये फ्रॉम 28 टू 18 टू 25 के बीच में होना होने वाला होना चाहिए आपको, ठीक है। जो एज गैप है आपका वो टेक्नीशियन इलेक्ट्रिकल की पोस्ट है ये। आपका पे स्केल रहने वाला है ट्वेंटी थाउजेंड से सिक्सटी थाउजेंड के बीच में और आपको डोमिसाइल होना चाहिए, that means you should be having a domicile of Maharashtra and having a knowledge of Marathi, ये कंपलसरी यहाँ पे गिवन है। यहाँ पे डोमिसाइल भी आपका महाराष्ट्र का ही होना चाहिए इस आईटीआई इस पोस्ट के लिए, दैट मीन्स टेक्नीशियन इलेक्ट्रिकल के पोस्ट के अप्लाई करने के लिए, ठीक है। तो आई होप आपको ये समझ में आया। देन हमारे पास टेक्नीशियन फिटर के लिए जो है सेम थर्टीन नंबर ऑफ पोस्ट है, यहाँ पे थर्टीन वैकेंसीज है, पे स्केल ट्वेंटी टू सिक्सटी थाउजेंड के बीच में होने चाहिए, ओके। देन अभी हम लोग नेक्स्ट देखते हैं जो पोस्ट है वो हमारे पास टेक्नीशियन सिविल का, इसमें नंबर ऑफ वैकेंसी जो वैकेंसीज है, एक और एक वैकेंसीज है, ठीक है। यहाँ पे डिफरेंट डिफरेंट जो एलिजिबिलिटी मिनिमम एजुकेशन क्राइटेरिया के अकॉर्डिंग यहाँ पे आपके पास वैकेंसीज है, ठीक है, दो। देन हमारे पास इलेक्ट्रॉनिक्स के लिए जो वैकेंसीज है, टोटल नंबर ऑफ वैकेंसी वो थर्टीन वैकेंसीज है, ठीक है। आईटीआई होना चाहिए आपका, course in electronics, electronics mechanical mechanic trade from a government recognise board university, ठीक है। और आपको डोमिसाइल होना चाहिए MAHARASHTRA का, प्लस आपको मराठी लैंग्वेज कंपलसरी होनी चाहिए। इसमें आपका बाइफर्केशन है, यहाँ पे आप देख सकते हो, अनरिजर्व के लिए सेवन, एस सी के लिए वन, एस टी के लिए वन, ओबीसी के लिए थ्री, पे स्केल भी यहाँ पे सेम ही रहने वाला है, ठीक है। देन हमारे पास यहाँ पे टेक्नीशियन एसी एंड रेफ्रिजरेशन के लिए दो वैकेंसीज है और यहाँ पे आपको आईटीआई मांगा गया है mechanic refrigeration and air conditioning में, ठीक है। पे स्केल आपका सेम रहने वाला है। आपका ये जो क्राइटेरिया है ये आपका from age criteria 18 to 25 years के बीच में होने चाहिए और ये सारी बाकी चीज़ें आपको एज इट इज़ कॉमन ही रहेगी, ठीक है। तो ये था हमारा इंपॉर्टेंट फैक्टर्स, ठीक है, जो इंपॉर्टेंट डिफरेंट डिफरेंट पोस्ट पोस्ट थे। इसके लिए जो मेडिकल स्टैंडर्ड मांगा गया है, ठीक है, ये बी वन मांगा गया है, ठीक है, as per the Indian railway medical manual. ये इसके लिए आप सबसे पहले तो आपको ए वन ए थ्री था, ये तो आपको एक बार जान लेना चाहिए। और इसके लिए क्या मांगा गया है, I T technician के लिए यहाँ पे बी वन मांगा गया है, ओके, यहाँ पे मेंशन है already B one, okay. Minimum education qualification के लिए वन टू फाइव के लिए S S C pass with I T I, recognise institute in electrical fitter, mention plumber, electronics, ये सारी चीज़ें आपको मेंशन है, ठीक है। और जॉब प्रोफाइल आपका क्या होने वाला है यहाँ पे ऑलरेडी मेंशनड है, ठीक है, देख सकते हो आप, ठीक है। नाइट शिफ्ट में भी होना चाहिए, नेकेड विजन आपका यहाँ पे कितना होना चाहिए ये भी यहाँ पे मेंशनड है, सिक्स बाई ट्वेंटी वन। ये सारा जो इंपॉर्टेंट पीडीएफ है आपको एक बार ध्यान से पढ़ लेना है, क्योंकि काफ़ी ample number amount of time आपको गिवन है यहाँ पे, प्रोवाइडेड है अप्लाई करने के लिए और ये सारी सारी चीज़ें होने के लिए, ठीक है। और सबसे पहले तो हम लोग इसके बाद में अभी जो ऑनलाइन टेस्ट में कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट में क्या क्या होने वाला है ये हम लोग यहाँ पे देख लेते हैं, ठीक है। ये तो हमारा मेडिकल फिटनेस कितना था, बी वन था यहाँ पे गिवन था, ठीक है, B one, okay. The next है हमारे पास ऑनलाइन टेस्ट, जो कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट होने वाले उसमें क्या क्या रहने वाला है, ठीक है। सेम है यहाँ पे, फर्स्ट जो पार्ट है आपका कंपलसरीली आपको ten marks fifteen question, ten percent of marks, that means fifteen question जो है रहने वाले हैं आपको मराठी लैंग्वेज पे, उसमें आपको फोर्टी परसेंट आपको मिनिमम क्लियर करना ही पड़ेगा, फोर्टी परसेंट मार्क्स आपको लाने ही लाने हैं क्लियर करने के लिए। देन तभी जाके आपका पार्ट टू एंड पार्ट थ्री आपका वेरीफाई होगा। पार्ट टू में आपका बाइलिंगुअल रहेगा हमारा हिंदी और इंग्लिश में, उसमें ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस रहेंगे, general awareness, logical ability, quants पे, और इसमें टोटल थर्टी फाइव क्वेश्चंस रहने वाले, just like our previous recruitment. Then part three में जो आपके ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस रहेंगे आपके डिसिप्लिन डोमेन पर रहेंगे, इसमें हंड्रेड क्वेश्चंस का टोटल रहेगा और इसमें सेम वन थर्ड का नेगेटिव मार्किंग रहेगा। अगर आप एक गलत करके आते हो तो आपके पॉइंट थ्री थ्री मार्क्स आपके डिडक्ट होने वाले हैं, ठीक है। तो ये था हमारा regarding to the online test. Same है यहाँ पे श्योरिटी बॉन्ड वन लाख रुपीज़ का यहाँ पे गिवन है, ठीक है, मेंशन करके ऑलरेडी यहाँ पे बताया गया है आपको। ओके, इसके बाद में आपकी फ़ीस कितनी है, फोर हंड्रेड और वन फिफ्टी रुपीज़ का फ़ीस है आपको, ये आप यहाँ पे पढ़ सकते हो। और इसका भी आपका डेट ऑफ एप्लीकेशन है, ये हमारा फोर्टीन ऑफ दिसंबर 2020 से लेकर twenty first of January 2021 तक आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। That means you have more than one month, one month plus seven days आपको इसमें ध्यान से पढ़ लेना है। और आपका मेडिकल स्टैंडर्ड सबसे पहले तो मैं आपको रिकमेंड करूंगा कि आपका जो मेडिकल स्टैंडर्ड है ये एक बार आप क्रॉस चेक करके आइएगा, ठीक है। आपके आई विजन स्पेशली आप एक बार क्रॉस चेक करके तभी आप इस जो डिफरेंट डिफरेंट पोस्ट है आप एलिजिबल हो या नहीं, ये सारी चीज़ें देख लेना है आपको, क्योंकि आफ्टर सिलेक्शन ये काफ़ी बड़ा अपॉर्चुनिटी लूज़ करना it's not good thing. Okay, इसलिए आपको जो मेडिकल स्टैंडर्ड है सबसे पहले तो आपको वो क्रॉस चेक कर लेना है before applying for this post. Okay, और ये थी सारी detail information regarding this post थी। उसमें जो हमने एक सेक्शन इंजीनियर सेक्शन कंट्रोल की पोस्ट देखी, उसमें नंबर ऑफ पोस्ट थी वन थर्टी नाइन, ठीक है, और इसमें कुछ नंबर ऑफ वैकेंसीज है फिफ्टी थ्री। तो ये दो दोनों भी वैकेंसीज आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है और ये काफ़ी अच्छी गोल्डन अपॉर्चुनिटी है आपको महा मेट्रो में जॉब करने के लिए, ठीक है। तो ये थे हमारे इंपॉर्टेंट पॉइंट्स जो मैंने आपको बताए थे इस recruitment से रिलेटेड। अगर आपको कोई भी डाउट आता है तो प्लीज़ हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करिएगा, ठीक है। मैं आपको डाउट जल्दी से जल्दी सॉल्व करने का ट्राई करूँगा। अगर आपको इस इन्फॉर्मेशन से रिलेटेड आपको पीडीएफ चाहिए तो आपको हमारे चैनल COACHIFY- अंडरस्कोर ऑफिशियल का जो हमारा टेलीग्राम चैनल है उसको फॉलो करना होगा। उसमें आप दोनों भी ये पीडीएफ में आपको अभी अपलोड करा देता हूँ, ठीक है। तो I hope आपको ये जानकारी समझ में आएगी। इससे इस नोट को, इस अपडेट को आपके दोस्तों के साथ शेयर करेगा। हमारे चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब करें और अगर आपको कोई भी दिक्कत आती है तो प्लीज़ हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करिएगा। So guys, for the next time I will see you and have a nice day.